हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विभव और आज की इस वीडियो में दोस्तों हम डिस्कस करेंगे हमारे क्लास 11th के physical education बुक के unit number four physical education and sports for C W S N के लास्ट टॉपिक को। ये दोस्तों इस चैप्टर का सेकंड पार्ट है। अगर आपने दोस्तों इसके फर्स्ट पार्ट का वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो उस वीडियो को भी दोस्तों जरूर से देख लीजिएगा, जो कि दोस्तों आपको काफी ज्यादा हेल्प करेगा आपके term 2 के एग्जामिनेशन में। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो इस वीडियो में दोस्तों हम देखने वाले हैं role of various professionals for children with special needs. मतलब दोस्तों जितने भी वेरियस प्रोफेशनल्स हैं जो कि दोस्तों हेल्प करते हैं चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड्स को, और उनके क्या रोल है cwsn वाले बच्चों के लिए, यही दोस्तों हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो सबसे पहले बात आती है स्कूल काउंसलर की। तो स्कूल काउंसलर कौन होता है? तो दोस्तों जो स्कूल काउंसलर होता है वो दोस्तों एजुकेशन टीम का मेंबर होता है, जो कि दोस्तों वैल्यूएबल असिस्टेंस प्रोवाइड करता है स्टूडेंट्स को। और दोस्तों ये जो स्कूल काउंसलर होता है वो हेल्प करता है बच्चों को उनके एकेडमिक गोल्स को अचीव करने के लिए, उनके सोशल गोल्स को अचीव करने के लिए, उनके पर्सनल गोल्स को अचीव करने के लिए, उनके करियर डेवलपमेंट में भी ये उनकी हेल्प करता है। ये कौन से बच्चों को दोस्तों हेल्प करता है? तो दोस्तों ये हेल्प करते हैं cwsn वाले बच्चों को भी, और दोस्तों जो नॉर्मल स्टूडेंट्स होते हैं ये उनको भी हेल्प करते हैं। और दोस्तों जो स्कूल काउंसलर होते हैं वो दोस्तों टीचिंग स्टाफ को भी असिस्ट करते हैं। कैसे? उनको दोस्तों स्ट्रेटजीज मेकिंग में, ताकि वो सपोर्ट कर सकें स्टूडेंट्स को। और दोस्तों जो स्कूल काउंसलर होता है वो डेवलपमेंट प्रोग्राम्स को भी कैरी आउट करता है, जैसे कि stress management, anger management, conflict management और पॉजिटिव थिंकिंग। क्योंकि दोस्तों जैसा कि हमको पता है कि जो cwsn वाले बच्चे होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा प्रेशराइज होते हैं सोसाइटी से, तो उन्हें दोस्तों काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस होता है, उनका स्ट्रेस लेवल हमेशा हाई होता है, वो हमेशा दोस्तों अपने आप को सोसाइटी से अलग मानते हैं। तो इसलिए दोस्तों जो स्ट्रेस मैनेजमेंट है, एंगर मैनेजमेंट है, कॉन्फ्लिक्ट मैनेजमेंट है, ये उनकी हेल्प करता है। और जो पॉजिटिव थिंकिंग है ये भी उनको हेल्प करता है कि वो पॉजिटिव रहें और सोसाइटी के बारे में ना सोचें और वो अपनी बेस्ट एबिलिटी, बेस्ट परफॉर्मेंस दिखा सकें किसी भी स्पोर्ट्स में या गेम में। और दोस्तों जो स्कूल काउंसलर होता है वो हेल्प करता है उन बच्चों को उनकी फुल पोटेंशियल को अचीव करने के लिए, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया, उनको कॉन्फिडेंस गेन करने में। और दोस्तों वो हेल्प करता है उन cwsn वाले बच्चों को कि वो दोस्तों प्रोडक्टिव मेंबर भी बन सकें सोसाइटी के। नेक्स्ट हम बात करते हैं दोस्तों फिजियोथेरेपिस्ट की। जो दोस्तों फिजियोथेरेपिस्ट होता है उसका काम होता है दोस्तों कि वो बच्चों की जो ग्रोस मोटर स्किल्स होती है और जो मोबिलिटी होती है उनको देखने का, उनको कंसर्न करने का जो काम होता है, ये सब फिजियोथेरेपिस्ट का होता है। इसका रोल क्या होता है? तो दोस्तों फिजियोथेरेपिस्ट का रोल होता है, जो फिजियोथेरेपिस्ट होते हैं वो उन पर्सन्स को मैनेज करते हैं जिनमें दोस्तों मूवमेंट डिसऑर्डर होता है या डिसेबिलिटीज होती है। जैसे कि मान लीजिए कोई पर्सन है जो कि चल नहीं पा रहा है, तो दोस्तों उसमें क्या ऐसी प्रॉब्लम्स हो रही है उसके लेग्स में जिसकी वजह से वो चल नहीं पा रहा है, ये सारी चीज़ें जो मूवमेंट डिसऑर्डर है या उसकी जो डिसेबिलिटी है, ये सभी चीज़ दोस्तों देखने का काम होता है फिजियोथेरेपिस्ट का। और अब हम बात करें एम्स की फिजियोथेरेपिस्ट के, तो दोस्तों फिजियोथेरेपिस्ट का एम होता है कि वो उन प्रॉब्लम्स पे कंसंट्रेट करता है जो कि किसी भी पर्सन की मसल्स, बोन्स, सर्कुलेशन में उसके दोस्तों प्रॉब्लम कर रही है या उसे अफेक्ट कर रही है। और दोस्तों ये मूवमेंट और फंक्शंस में भी इवेल्युएशन का काम करता है, ये उसका मेन एम होता है।
और दोस्तों ये पर्टिकुलर अटेंशन भी देता है फिजिकल मोबिलिटी को कि जो पर्सनस हैं वो फिजिकली मोबाइल रहें। और दोस्तों जो फिजियोथेरेपिस्ट होते हैं उनका एम ये भी होता है कि वो देख सके कि दोस्तों जो cwsn वाले बच्चे हैं या फिर जो नॉर्मल स्टूडेंट्स हैं उनका दोस्तों जो पॉस्चर है वो बैलेंस रहे। उनके दोस्तों फटीग लेवल को भी ये रेगुलरली चेकअप करता है और उनके पेन टॉलरेंस को भी चेकअप करता है कि दोस्तों वो कितनी देर तक कितने पेन को दोस्तों वो टॉलरेट कर लेते हैं। ये सभी जो एम है दोस्तों ये फिजियोथेरेपिस्ट के हैं। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट। तो दोस्तों जो ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट होता है वो हेल्प करता है cwsn वाले बच्चों को उनके सेल्फ केयर स्किल्स को परफॉर्म करने में, जैसे कि दोस्तों eating, dressing, bathing and grooming. और दोस्तों जो ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट होता है ये हेल्प करता है उन बच्चों को उनके फाइन मोटर स्किल्स को डेवलप करने में। फाइन मोटर स्किल्स का मतलब होता है दोस्तों मतलब वो काम जिसमें दोस्तों हमारे छोटे मसल्स का रोल हो, जैसे कि ईटिंग में क्या है हमारे दोस्तों फिंगर्स का रोल होता है। इसी तरीके के मूवमेंट्स में उनकी हेल्प करता है दोस्तों कौन, ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट। और दोस्तों जो ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट होता है वो हैंड आई कोऑर्डिनेशन में भी हेल्प करता है किनकी, उन बच्चों की, cwsn वाले बच्चों की और जो नॉर्मल स्टूडेंट्स होते हैं उनकी भी। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा physical education टीचर। तो दोस्तों जो physical education टीचर होते हैं वो डिटरमाइन करते हैं स्टूडेंट्स की एबिलिटीज़ को और उस हिसाब से दोस्तों वो जो स्टूडेंट्स होते हैं cwsn वाले उनका दोस्तों वो ज़्यादा से ज़्यादा पार्टिसिपेशन लाते हैं स्पोर्ट्स के अंदर। ये काम होता है दोस्तों physical education टीचर का। और दोस्तों जो physical education टीचर होते हैं वो हेल्प करते हैं स्टूडेंट्स को उनकी फिजिकल फिटनेस को मेंटेन करने में, हैंड आई कोऑर्डिनेशन को मेंटेन करने में, फ्लेक्सिबिलिटी को मेंटेन करने में, मस्कुलर स्ट्रेंथ को मेंटेन करने में और कार्डियोवैस्कुलर एफिशिएंसी को चेकअप करने में, उनको मेंटेन करने में। ये सारे काम दोस्तों होते हैं physical education टीचर के। नेक्स्ट है दोस्तों हमारे स्पीच थेरेपिस्ट। तो दोस्तों जो स्पीच थेरेपिस्ट होते हैं वो दोस्तों उन बच्चों को सपोर्ट केयर प्रोवाइड करते हैं जिनको दोस्तों डिफिकल्टीज होती है कम्युनिकेशन करने में। और दोस्तों जो स्पीच थेरेपिस्ट होते हैं वो हेल्प करते हैं उन बच्चों को, उनको ट्रेनिंग देते हैं ताकि वो दोस्तों ओवरकम कर सकें फ्लुएंसी डिसऑर्डर को, जैसे कि स्टॉपेजेस, रेपिटेशंस और प्रोलॉन्गिंग साउंड। इन सभी दोस्तों फ्लुएंसी डिसऑर्डर्स को ओवरकम करने में जो स्पीच थेरेपिस्ट होते हैं वो हेल्प करते हैं उन बच्चों की। नेक्स्ट है दोस्तों हमारे स्पेशल एजुकेटर। तो दोस्तों जो स्पेशल एजुकेटर होते हैं वो दोस्तों असिस्टेंस प्रोवाइड करते हैं स्टूडेंट्स को जिनको दोस्तों स्पेशल नीड्स की जरूरत होती है किन एरियाज में, तो दोस्तों स्पेशल स्किल्स में, लर्निंग में, कम्युनिकेशन में, इंप्रूविंग सोशल में, मतलब दोस्तों वो सोशली इंप्रूव हों और दोस्तों उनकी इमोशनल स्किल्स में भी उनकी हेल्प करते हैं। और दोस्तों स्पेशल एजुकेटर का मेन रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है कि वो असेस कर सकें स्टूडेंट्स की कॉग्निटिव एबिलिटीज़ को। ये थी दोस्तों हमारी आज की वीडियो जिसमें हमने डिस्कस किया हमारे class 11th के physical education बुक के unit number 6 physical education and sports for cwsn को। अगर दोस्तों आपको इस चैप्टर के नोट्स को डाउनलोड करना हो तो उसका लिंक मैंने आपको दे दिया डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो वहां से जाकर आप दोस्तों डाउनलोड कर सकते हैं उन नोट्स को। I hope ये वीडियो आपको हेल्पफुल रही होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, और अगर आप ऐसी वीडियोस को देखते रहना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए दोस्तों all the best, stay tuned with us.